आज की इस video में आपको बताने वाला हूं कि Airtel DTH में किसी भी चैनल को कैसे आप रिमूव कर सकते हैं, या फिर दोस्तों अगर आप Airtel DTH में किसी भी चैनल को ऐड करना चाहते हैं, जोड़ना चाहते हैं तो दोस्तों कैसे कर सकते हैं। मैं दोस्तों इस video में आपको complete process बिल्कुल नए तरीके से बताने वाला हूं। Airtel DTH में किसी भी चैनल को कैसे रिमूव कर सकते हैं और दोस्तों किसी भी चैनल को कैसे ऐड कर सकते हैं ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, एयरटेल thanks application को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। अब दोस्तों आपको चैनल को रिमूव करना है या फिर दोस्तों ऐड करना है तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, ऊपर में देखिए एक प्रोफाइल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। सिंपली इस प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे माई सर्विस का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, सिंपली आपको माई सर्विस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही माई सर्विस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको ऊपर में देखिए एयरटेल ब्लैक के नीचे में आप देख सकते हैं थ्री एक्टिव कनेक्शन के एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो आपको करना क्या है, एयरटेल ब्लैक के नीचे में जो लिखा हुआ है छोटा ऐसा थ्री एक्टिव कनेक्शन, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप थ्री एक्टिव कनेक्शन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगा तो आपको थोड़ी देर वेट करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं थ्री एक्टिव कनेक्शन का ऑप्शन आ गया। अब आपको करना क्या है, नीचे आना, नीचे आने के बाद DTH के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नीचे में आप देख सकते हैं यहाँ पे एक DTH का एक ऑप्शन बना हुआ है। तो आपको करना क्या है, इस DTH के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप DTH के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपने जितना भी चैनल यहाँ पे सेलेक्ट किया होगा यहाँ पे शो करेगा। आपको करना क्या, मॉडिफाई का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस मॉडिफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप मॉडिफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। अब दोस्तों यहाँ पे फैचिंग हो रहा है तो आपको थोड़ी देर वेट करना है। थोड़ी देर वेट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आपने जितना भी चैनल यहाँ पे सेलेक्ट किया है, ऐड किया हुआ है, वो दोस्तों यहाँ पे शो कर रहा है। जैसा कि दोस्तों मेरा यहाँ पे स्पोर्ट चैनल में कितना चैनल मैं सेलेक्ट किया हूँ और कितना मेरा सेलेक्ट नहीं है यहाँ पे दिखाई दे। स्पोर्ट में मैंने क्लिक किया, अब स्पोर्ट में जितना भी चैनल होगा वो सभी दिखाई देगा, जिसमें दोस्तों यहाँ पे ब्लू टिक लगा हुआ है सर्किल में, वो दोस्तों सेलेक्ट है। अगर दोस्तों जो भी सेलेक्ट है इसको रिमूव करना चाहते हैं तो आपको करना क्या होगा, जो ब्लू टिक है उस पर क्लिक करेंगे और रिमूव का ऑप्शन नीचे में दिया होगा, रिमूव पर क्लिक करने के बाद वो चैनल रिमूव हो जाएगा। अब दोस्तों जिस चैनल को आप ऐड करना चाहते हैं, जोड़ना चाहते हैं, तो दोस्तों आप कैसे कर सकते हैं मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आपको करना क्या है, जिस चैनल को आप ऐड करना चाहते हैं, अपने चैनल में ऐड करना चाहते हैं, वो दोस्तों आपको करना क्या है, उसके ऊपर में देखिए जिस चैनल को ऐड करना चाहते हैं उसके ऊपर में आपको सर्किल का ऑप्शन बना होगा, उस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने दोस्तों यहाँ पे ब्लू टिक हो जाएगा, वो सर्किल जो है ब्लू टिक हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको करना क्या है, रिव्यू का ऑप्शन दिखाई दे, रिव्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। चलिए मैं ये वाला चैनल सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं सर्किल में ब्लू टिक हो चुका है। आपको करना क्या है, रिव्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, रिव्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं जितना भी चैनल आप सेलेक्ट किए हैं वो दोस्तों दिखाई देगा। आपने पहले कितना चैनल सेलेक्ट किया था, कितना प्राइस था वो दोस्तों यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और जितना चैनल आप सेलेक्ट किए हैं उसके बाद दोस्तों कितना आपका प्राइस होगा वो यहाँ पे शो कर रहा है। आपको करना क्या है, नीचे में देखिए कंफर्म का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही कंफर्म का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे रिव्यू चेंज का ऑप्शन आ जाएगा। अब दोस्तों जो भी चैनल आप सेलेक्ट किए हैं उसका कितना प्राइस है वो दोस्तों यहाँ पे शो कर रहा है। आपको करना क्या है, नीचे में कंफर्म का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों कंफर्म का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपका दोस्तों जो भी यहाँ पे चैनल ऐड किए हुए जोड़े हैं वो दोस्तों प्लान अपडेट हो जाएगा, यानी कि आपके चैनल में ऐड हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं प्लान अपडेट हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन से एयरटेल DTH चैनल में ऐड कर सकते हैं और दोस्तों जो भी चैनल को रिमूव करना चाहते हैं रिमूव कर सकते हैं। आपको दोस्तों कस्टमर केयर को कॉल करने की जरूरत नहीं है, आप दोस्तों घर बैठे ही ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपने चैनल को ऐड या रिमूव कर सकते हैं।